नमस्कार दोस्तों, IndianMoney.com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है Fayaz. करियर की शुरुआत में हम लोग कई बार कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जो जाने अनजाने में हमारे करियर के लिए काफी हानिकारक होती हैं, और ये गलतियां होना स्वाभाविक है क्योंकि हमें कोई गाइड करने वाला नहीं होता है। जिस तरह से हमारे स्कूल कॉलेज में हमारे टीचर्स हमें बताते हैं कि हाँ ये सही है, ये गलत है, हमारे करियर में हमारा कोई पथ प्रदर्शक नहीं होता है, कोई हमारा मार्गदर्शन नहीं करता है, जिस वजह से हमारे करियर में हम लोग काफी सारी ऐसी गलतियां कर देते हैं जो काफी हद तक हमारे करियर के लिए हानिकारक हो जाती हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम लोग आपके साथ शेयर करेंगे कुछ ऐसे सिंपल टिप्स जो कि आपको काफी काम में आएंगे और कुछ ऐसे कॉमन मिस्टेक्स जो लोग अपने करियर की शुरुआत में करते हैं जो उनको Avoid करना चाहिए अगर वो चाहते हैं कि उनका करियर भी एक लाजवाब करियर बनकर उभरे। तो चलिए बिना किसी देरी के सीधा पॉइंट पर आते हैं। सबसे पहले गलती जो हम लोग करते हैं कि हम लोग हमेशा कम के लिए सेटल हो जाते हैं, जो कि सही नहीं है। You should never settle for less in your career, not just in your career, also in your life. हम लोग जब भी बात करें अगर मास्टर्स करने के लिए जाने की या फिर कोई नई जॉब की या फिर फर्स्ट सैलरी की भी, हम लोगों को लगता है कि यार जॉब मिल रही है ना बस है, एडमिशन हो गया ना बहुत है, ये कॉलेज से एमबीए निकल जाएगा ना बस है। लेकिन ये इतना ही काफी नहीं है। आपकी शुरुआत, आपका बेस काफी मजबूत होना चाहिए, तब जाके आपका जो करियर है वो स्काई रॉकेट होगा, वो शूट अप होगा। जहां तक बात आती है आपके कॉलेज की भी, तो आपको कोशिश करना चाहिए कि आप सबसे बेस्ट कॉलेज से ही अपनी पढ़ाई कंप्लीट करें। इतना ही नहीं, जब बात आती है आपकी जॉब की भी, तो अगर आप उस पोजीशन में हैं कि जहां पर आप चुन सकते हैं, आप थोड़ा बहुत टाइम लेके सोच के एक अच्छे जॉब का चुनाव कर सकते हैं, आपको वो करना चाहिए। आपको जस्ट because एक नौकरी मिल रही है कि हाँ आपकी रोजी रोटी शुरू हो जाएगी, इस विचारधारा के साथ आपको आपका करियर शुरू नहीं करना चाहिए। और आपकी सैलरी को लेकर भी आपको कभी भी कम के साथ सेटल नहीं होना चाहिए। इररेस्पेक्टिव ऑफ वेदर आप फ्रेशर हैं या फिर आप एक्सपीरियंस्ड हैं, आपको हमेशा कोशिश करनी चाहिए एक अच्छे से अच्छी सैलरी के लिए नेगोशिएट करने की। और यह बात एचआरस भी नोटिस करते हैं। जब हम लोग बात करते हैं, जब भी हम लोगों को कोई भी ऑफर करता है कोई भी सैलरी अमाउंट, उसमें अग्री नहीं करना चाहिए। ये दिखाता है कि आप अपने प्रोफाइल को लेकर कॉन्फिडेंट नहीं है, आप अपने ओवरऑल पर्सनैलिटी को लेकर कॉन्फिडेंट नहीं है। लेकिन अगर आप कॉन्फिडेंट हैं तो आप नेगोशिएट करिए। अगर वो 10 बोल रहा है तो आप कम से कम 15 बोलिए, तो कम से कम बात 12 पर तो आके रुकेगी। तो इसीलिए कोशिश करें कि आप कभी भी कम के लिए सेटल ना हो। अगली जो गलती करते हैं लोग वो होता है फियर ऑफ नेटवर्किंग। हमें लगता है कि शुरुआत में कॉर्पोरेट में आने के बाद, अगर स्पेशली अगर आप एक ऐसे एटमॉस्फेयर में काम कर रहे हैं जहां पर आपका टीम लीडर आपको कदम कदम पर टोकता है, तो हमको लगता है कि यार जितना हमारा डिपार्टमेंट है, मैं उस वही मेरी दुनिया है, वही मेरा संसार है, मैं उसी के अंदर ही लोगों से मिंगल करूंगा, उसी में लोगों से बातचीत करूंगा और बाहर वाले लोग मेरे दुश्मन है, उनसे मैं बात नहीं करूंगा। ये विचारधारा गलत है। आपको कोशिश करना चाहिए कि आप हर दिन किसी एक नए इंसान से मिले, किसी एक नए इंसान से बात करें, हफ्ते में किसी एटलीस्ट एक एकदम ही नए टोटली अनजान इंसान के साथ आप नेटवर्क करें। इसके लिए लिंक्डइन का इस्तेमाल करें, आप फिर सोशल मीडिया का इस्तेमाल करें, नए दोस्त बनाएं, ताकि आपको पता चले कि हाँ आपके पर्टिकुलर फील्ड में क्या प्रोग्रेस हो रही है, क्या सैलरी स्ट्रक्चर है, क्या ग्रोथ हो रही है, क्या ट्रेनिंग मिल रही है, क्या एक्सपर्टीज मिल रही है, ताकि आपका ओवरऑल प्रोफाइल काफी मजबूत बने। कि अगर आप कुएं के मेंढक बनकर रहेंगे तो निश्चित ही आप कुछ सीख नहीं पाएंगे, अपने आप को बड़ा मजबूत एक योद्धा बना नहीं पाएंगे इस रणभूमि में जहां पर आप अपना करियर बनाना चाहते हैं। एक और जो गलती हम लोग करते हैं अपने करियर की शुरुआत में, ये वो होता है ओवर वर्किंग का। हमको लगता है कि यार हम लोग मतलब जी जान मेहनत करें, मतलब दिन रात एक करें, बहुत सारी एफर्ट दिखाएं। अगर हम लोग हमारे लॉग आउट टाइम के बाद भी ऑफिस में काम कर रहे हैं तो हमारे बॉसेस को लगेगा कि हाँ यार ये बंदा या ये बंदी बहुत मेहनती है, बहुत काम कर रही है, बहुत हार्ड वर्किंग है। ऐसा नहीं होता है। कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर में अगर आप अपने दिए हुए कार्य टाइमलाइन के अंदर नहीं करते हैं, अगर आप अपने नौ घंटे के अंदर अपने काम को खत्म नहीं करते हैं, तो ये दिखाता है कि आप हार्ड वर्किंग है, ये नहीं दिखाता है, ये दिखाता है कि आप एफिशिएंट एम्प्लॉय नहीं है। अगर आपको अपने रिसोर्सेज का सही से इस्तेमाल करना नहीं आता तो ये आपकी कमजोरी है, ये आपका नाकामयाबी है। तो इसीलिए आपको कोशिश करना चाहिए कि आपका जितना भी काम दिया जाता है आपके हाथ में, उसको आप जल्दी से जल्दी कंप्लीट करें, कम से कम ब्रेक्स लें, अपना एक एफिशिएंट वर्क प्रोफाइल बनकर आप दिखाएं, अपना प्रोफेशनलिज्म दिखाएं। और जरूरत नहीं है कि आपको नौ घंटे के बाद भी ऑफिस में बैठना है। अगर आपका छह बजे लॉग आउट होता है तो छह बजे ईमानदारी से आप लॉग आउट करके निकल जाइए। अगर आपको जितनी सैलरी मिल रही है आप उतना काम करेंगे और उसे अच्छे से करेंगे तो ये आपके करियर ग्रोथ के लिए काफी ज्यादा प्रभावशाली होता है। और कल के दिन अगर मान लीजिए आपके डिपार्टमेंट से कोई बंदा जॉब छोड़कर दूसरे डिपार्टमेंट में या दूसरे ऑफिस में भी जाता है तो वो पत, उसको एक बंदा एटलीस्ट ध्यान में रहेगा कि हाँ यार इस ऑफिस में एक बंदा ऐसा था जो काफी प्रोफेशनल था, अपने टाइम का सही इस्तेमाल करता था, अपने टाइम की इज्जत करता था। इस इंसान को अगर मैं यहां पर लेके आऊंगा तो ये मेरा काम भी आसान करेगा और ये ओवरऑल मेरी ग्रोथ में भी, मेरी कंपनी की ग्रोथ में भी मुझे मदद करेगा। चौथी जो बड़ी गलती लोग अपने करियर में करते हैं वो होता है कि they give up learning very early in their career. जैसे ही हमारा कॉलेज खत्म होता है हमको लगता है कि हाँ ठीक है, आ, मतलब हमारा काम कंप्लीट हो गया, मेरी पढ़ाई कंप्लीट हो गई, अब मुझे कुछ नहीं सीखना है। हद से हद जो ऑफिस में ट्रेनिंग वगैरह होती है हम लोग उसी को सीखते हैं, जो हमारे काम रिलेटेड हमको स्किल्स लगते हैं हम लोग वही सीखते हैं, बस उसके बाद में हमारा ट्रेनिंग या पढ़ने का या सीखने की जो भूख होती है वो बंद हो जाती है, जो कि गलत है। मेरी खुद का यह विचारधारा थी बहुत हद तक, मुझे लगता था कॉलेज खत्म हो गया ना, अब क्या पढ़ना लिखना। लेकिन अच्छा एम्प्लॉय या एक अच्छा इंसान या फिर एक पावरफुल लीडर वो होता है जो रीड करता है। लीडर्स आर रीडर्स, ये बहुत ही पॉपुलर कहावत है जो कि सच है। हम आज देखते हैं कि हाँ दुनिया भर के जितने भी सीईओज हैं उन लोग साल भर में पचास से भी ज्यादा किताबें पढ़ लेते हैं, कोई कई लोग हफ्ते में एक किताबें खत्म कर लेते हैं। तो ये एक अच्छी चीज है, ये एक अच्छा क्वालिटी है जो आपको डेवलप करना चाहिए। सीखने की भूख कभी खत्म नहीं होनी चाहिए। अगर आपको पढ़ना पसंद नहीं है तो आप वीडियोस देख के सीख सकते हैं। अगर आप वीडियोस देखने का टाइम नहीं निकाल पा रहे हैं तो जब आप ट्रैवल करते हैं बस में या ऑटो में या अपने खुद की बाइक में, तो आप उस ट्रैवल ड्यूरेशन के दौरान कोई पॉडकास्ट सुन सकते हैं ताकि आपके सीखने की जो नॉलेज है उसको आप बढ़ा सके, अपना जो माइंड का डेटाबेस है आप उसको और ज्यादा कारगर और एफिशिएंट बना सके और ओवरऑल आप सीखते रहें। इररिस्पेक्टिव आपके करियर के रिलेटेड वो बात है कि नहीं, हो सकता है वो बात Personal Finance की हो, हो सकता है वो बात पर्सनैलिटी की हो, हो सकता है वो टेबल मैनर्स की हो। तो इन सारे एस्पेक्ट्स को आपको लगातार सीखते रहना चाहिए ताकि आप एक ओवरऑल अच्छे पर्सनैलिटी आपकी दिखा पाएं और एक कामयाब इंसान बन पाएं। चौथी जो गलती लोग करते हैं वो होता है कि they Do not respect their deadlines. Deadlines का मतलब आपको जो भी कार्यरत आपको दिया गया है, काम दिया गया है करने के लिए, अगर आप उसे अपने प्री डिटरमाइंड टाइम के अंतर्गत खत्म नहीं करते हैं, अगर आप उसे कल पर छोड़ते हैं, पोस्टपोन करते जाते हैं, तो ये डेफिनेटली अच्छा नहीं है। ये आपकी पर्सनैलिटी के बारे में अच्छी चीज नहीं दिखाती है, आपकी रेपुटेशन खराब होती है। स्पेशली आपके करियर के शुरुआत में अगर आप अपना प्रोफाइल अच्छा रखेंगे, अगर आपको जितना भी काम दिया जाता है, अगर आप उसे सही टाइम पर खत्म करते हैं और अच्छे से कंप्लीट करते हैं, तो ये आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी को दर्शाता है कि हाँ, ये बंदा कमिटमेंट का पक्का है, ये बंदी को अगर कोई भी काम दे दो तो इररिस्पेक्टिव थोड़ा लेट भी हो जाएगा, लेकिन वह काम करे, करे बिना घर नहीं जाएगी। तो ये विचारधारा काफी जरूरी है। A stitch in time saves nine की जो कहावत है, मॉरल साइंस में हमने सुनी होगी स्कूल कॉलेज में, बेसिकली बताते हैं कि अगर मान लीजिए आपके शर्ट में एक छोटी सी चीर आ गई है, छोटी सी एक छोटा सा फट गया है, तो उसको वहां के वहीं अगर हम लोग सिलाई कर देंगे तो वो पूरा का पूरा शर्ट बच सकता है, बजाय इसके कि आप वेट करें कि उस सिलाई को और थोड़ा फटने दें और थोड़ा बड़ा होने दें, और एक बार जब बड़ा हो जाएगा फिर मैं एक साथ बैठ के सीऊंगा। यह विचारधारा गलत है। जहां वो फटा, थोड़ा सा भी आपको चीर दिख रही है वहां पर, वहीं पर उसको सिलाई कर दीजिए, वहीं के वहीं उसे फिक्स कर दीजिए, उसे पाइल अप मत होने दीजिए अपने कल के दिन या परसों के दिन, ताकि आपको लगे कि हाँ मैं एक साथ सब कुछ खत्म करूंगा। एक साथ मत खत्म करिए, एक एक करके स्टेप बाय स्टेप आप जाएंगे तो यकीनन आप डेडलाइंस को मिस नहीं करेंगे। और छठी और सबसे बड़ी गलती जो लोग करते हैं वो होता है दे रिपीट देयर मिस्टेक्स. गलती करना गलत नहीं है, लेकिन बार-बार सेम गलती करना गलत है। समझदार इंसान वो नहीं होता है जो गलतियों से सीखता है, बल्कि समझदार वो होता है जो दूसरों की गलतियों से सीखता है। अगर आप भी चाहते हैं कि आप एक समझदार व्यक्ति बनकर उभरे, स्पेशली अपने करियर में, अपने करियर के शुरुआत में, तो कोशिश करें कि अगर आपने आज कोई गलती कर दी है तो आप उसे कहीं पर नोट डाउन कर लीजिए, उसको अपने दिमाग में रजिस्टर कर लीजिए, उसके साथ कोई एक इमोशन जोड़ दीजिए। और यदि आप किसी भी एक इंसिडेंट को किसी इमोशन से कनेक्ट करते हैं ना, तो वो एक मेमोरी बन जाती है और आपके दिमाग के डेटाबेस में वो चीज सेट हो जाती है। फिर आप दोबारा उस गलती को करने से पहले हजार बार सोचेंगे और डेफिनेटली आप उस तरह की गलती को अवॉइड करेंगे। और करियर के शुरुआत में हमसे गलतियां होती हैं, मुझसे भी होती है, आज भी होती हैं, लेकिन आप अगर फोकस करेंगे गलती ना करने पर ना, तो आप गलतियां करने लगेंगे। फोकस करिए कि इस काम को मैं कैसे अच्छे से कर सकूं, परफेक्टली कर सकूं, उस पर फोकस करिए, पॉजिटिव पर फोकस करिए, नेगेटिव पर फोकस मत करिए, क्योंकि नेगेटिव पर अगर आप फोकस करेंगे तो यकीनन गलती होगी। और मैंने खुद ये नोटिस किया है, मैंने खुद ये महसूस किया अपने लाइफ में भी, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि पॉजिटिव एस्पेक्ट्स को देख कर तरफ देखते रहिए, नेगेटिव के ऊपर फोकस मत करिए और गलतियां करना, रिपीट करना अवॉइड करिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर लग गया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे आने वाले किसी भी अपडेट को मिस ना करें। और अगर आप Personal Finance के बारे में, करियर बिल्डिंग के बारे में, Business और Farming के बारे में सीखना चाहते हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं Financial Freedom App. इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मेरा नाम है Fayaz और आप देख रहे हैं IndianMoney.com।